नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी फोर्सेस के पास जो अभी Helicopter है वे बहुत ही पुराने होते जा रहे हैं। ऐसे में फोर्सेस ने ये गुहार लगाई है गवर्नमेंट से कि वह मेक इन इंडिया के तहत जो भी प्रोजेक्ट चल रहे हैं Helicopter के लिए, उनको जल्द से जल्द पूरा करवाए और उन्हें इसकी सप्लाई की जाए। आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हमारी आर्म्ड फोर्सेस ने अब ये कंसर्न उठाया है कि उनके Helicopter बहुत ज़्यादा पुराने हो चुके हैं। स्पेशली वे बात कर रहे थे चीता और चेतक Helicopter के बारे में, और उन्होंने चिंता इस बात पर जताई कि इनकी टोटल टेक्निकल लाइफ 2023 के अंदर पूरी हो रही है। और उन्होंने सरकार से भी कहा है कि वे एचएएल को कहें कि अपने प्रोग्राम को फास्ट ट्रैक करें, जो पेंडिंग प्रोग्राम है। इसके अंदर लाइट यूटिलिटी Helicopter भी आता है। और साथ ही उन्होंने कहा कि जो अदर Helicopter प्रोग्राम के ऊपर वो काम कर रहे हैं, जो अंडर डेवलपमेंट है, वे जल्द से जल्द और टाइम फ्रेम के अंदर पूरा करें जो दिया जा चुका है। और इसके अलावा दोस्तों, डिफेंस मिनिस्ट्री को ऑलरेडी बोला जा चुका है कि हमारे पास जो पुराने Helicopter हैं, जो बहुत ही ज्यादा पुराने हैं, 40 साल पुराने हो चुके हैं चीता और चेतक Helicopter, इसकी वजह से एक ऑपरेशनल गैप आ रहा है जो बहुत ही क्रिटिकल है। ये बात एक सीनियर ऑफिसर ने बताई। और आर्म्ड फोर्सेस 15 साल से ये लगातार कहती आ रही हैं कि हमें नया लाइट Helicopter चाहिए, लेकिन वो अभी तक नहीं मिला है। और अब ये जरूरत और ज्यादा गहरी हो जाती है जब हमारा मिलिट्री कन्फ्रंटेशन चल रहा है चाइना के साथ ईस्टर्न लद्दाख के अंदर। और स्पेशली दोस्तों, इसको 5 महीने हो चुके हैं और अभी लग रहा है कि ये विंटर तक भी जाएगा। और अभी हमारी आर्मी, इंडियन एयरफोर्स और नेवी एक सौ सतासी चेतक Helicopter और 205 चीता Helicopter का इस्तेमाल कर रहे हैं। और इवन दोस्तों, हाई एल्टीट्यूड एरिया जैसे कि सियाचिन ग्लेशियर रीजन है, इसके अंदर भी वे इसी का इस्तेमाल कर रहे हैं। और जिसका नतीजा ये निकला है कि इनकी क्रैश रेट बहुत ही ज़्यादा है और इनके अंदर सर्विसेबिलिटी की भी प्रॉब्लम आ रही है। और अगर हम तीनों सर्विसेज की ज़रूरत को मिला दें तो उन्हें चार सौ तिरासी नए लाइट यूटिलिटी Helicopter चाहिए। लेकिन दोस्तों, जो अप्रोच रही है अभी तक इन्हें एक्वायर करने की, वो बहुत ही ज़्यादा उदासी से भरी है। और इसके लिए जो पहली डील की गई थी वो था एक जॉइंट वेंचर इंडिया और रशिया के बीच में। स्पेशली दोस्तों, इसके लिए एक इंटर गवर्नमेंटल एग्रीमेंट भी किया गया था 2015 के अंदर, जिसके अंदर 200 कामोव 226 टी Helicopter इंडिया के अंदर ही बनाए जाने थे। इनमें से 135 आर्मी के लिए और पैंसठ इंडियन एयरफोर्स के लिए बनाए जाने थे। और इस डील की टोटल कीमत बीस हजार करोड़ रुपए थी। और दोस्तों, अब 5 साल बीत चुके हैं, लेकिन अभी भी ये टेक्निकल इवैल्यूएशन स्टेज पे है, यानी कि इसकी टेक्निकलिटी भी फाइनल नहीं हो रही और Contract तो अभी बहुत ही दूर है। और दूसरी बात दोस्तों, इसके अंदर प्रॉब्लम आ रही है कि रशिया उस लेवल का इंडिजनाइजेशन हमें नहीं दे रहा है जो होना चाहिए, और एचएएल को भी एक जॉइंट वेंचर के तहत इसके अंदर पार्टनर होना चाहिए। लेकिन दोस्तों, एचएएल अपना खुद का लाइट यूटिलिटी Helicopter भी डेवलप कर चुकी है और इसके काफ़ी टेस्ट हो चुके हैं। इनिशियल रिक्वायरमेंट के हिसाब से 111 आर्मी के लिए और इकसठ इंडियन एयरफोर्स के लिए बनने हैं। और आपको बता दें कि फरवरी मंथ के अंदर ही इंडियन एयरफोर्स वेरिएंट को आईओसी मिली थी, यानी कि इनिशियल ऑपरेशनल क्लियरेंस, और आर्मी के Helicopter को भी जल्द ही ये आईओसी मिल सकती है। ये बात एचएएल के चीफ are Madhavan ने बताई है। लेकिन चूंकि इंडियन आर्मी को बहुत ज़्यादा संख्या के अंदर ऐसे Helicopter की ज़रूरत है, तो ऐसे में मिलिट्री ऑफिसर्स का कहना है कि कामोव को और एचएएल के प्रोजेक्ट को साथ में चलना चाहिए ताकि हमारी ज़रूरतों के अंदर कोई भी गैप ना आए और जल्द से जल्द ये पूरी हो जाए। और इसके अलावा दोस्तों एक तीसरा प्रोजेक्ट भी है जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मॉडल के तहत बनना है। इसके तहत 111 armed twin engine naval utility helicopter बनाए जाने हैं, जिसका कॉस्ट इक्कीस हजार करोड़ रुपए आएगा। और इसके लिए एक इंडियन प्राइवेट कंपनी को भी सिलेक्ट किया जाना है फॉरेन मैन्युफैक्चरर के साथ में टाई अप के लिए, और फिर ये मिलके इसे बनाएंगी। और दोस्तों अगर इसकी डिटेल के बारे में जाएं तो अभी तक चार इंडियन फर्म जिसके अंदर टाटा, अडानी, महिंद्रा डिफेंस और भारत फोर्ज सिलेक्ट की जा चुकी हैं और उनके फॉरेन पार्टनर होंगे एयरबस, कामोव, लॉकहीड मार्टिन और सिकोर्स्की। लेकिन दोस्तों अभी इसके ऊपर आगे क्या फैसला आता है ये देखना होगा। और साथ ही दोस्तों एचएएल भी ये कोशिश कर रही है कि उसे भी इसके अंदर शॉर्टलिस्ट किया जाए ताकि वह भी इसके अंदर पार्ट ले सके, जबकि प्राइवेट कंपनीज का कहना है कि एचएएल को इसके अंदर नहीं होना चाहिए क्योंकि उसे गवर्नमेंट कंपनी होने का और गवर्नमेंट के जो सोर्सेज के थ्रू पैसा मिलता है उसका बेनिफिट मिलेगा और हम उसका मुकाबला नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे में दोस्तों इंडिया के अंदर Helicopter प्रोजेक्ट बहुत से चल रहे हैं, एचएएल ने सफलता भी पाई है, लेकिन दोस्तों पास्ट के अंदर जो गैप रहा है वही सामने आ रहा है। लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि जल्द ही इन सभी डील्स को फाइनल कर लिया जाएगा, क्योंकि जैसा कि हम देखते आ रहे हैं अब सारी पॉलिसीज नहीं आ रही हैं, तो ऐसे में दोस्तों थोड़ा टाइम तो लगेगा क्योंकि नई पॉलिसी के हिसाब से ही आगे नया वेंडर भी चुना जाएगा और सारी शर्तें भी रखी जाएंगी। लेकिन बहुत सा काम फास्ट ट्रैक पे भी हो रहा है। ये बात एक अलग है कि चाइना के साथ अब सामना हो रहा है तो हमारी कंडीशन ऐसी है कि हमें और जल्दी करने की ज़रूरत है, लेकिन दोस्तों गवर्नमेंट पूरी समझदारी के साथ सही डिसीजन लेगी। धन्यवाद, जय हिंद।